Hi guys, this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल, साथ ही अपडेटेड न्यूज़ और उस न्यूज़ के रिगार्डिंग जिस स्टॉक पे तेज़ी रहेगी उस स्टॉक के बारे में डिटेल्स बताई जाती है। देखिए, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने जो स्टेटमेंट दिया है उनकी आ, कुछ की अनाउंसमेंट स्टेटमेंट मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ और उन स्टेटमेंट का कौन से स्टॉक पे असर करेगा वो दो स्टॉक इस वीडियो पे मैं कवर करूंगा। दोनों स्टॉक पे बड़े-बड़े ब्रोकर्स ने बड़े-बड़े टारगेट्स दिए हैं और उनको सब पता है कि कौन से स्टॉक पे इस पर्टिकुलर न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि उनको पूरा बिजनेस मॉडल पता है जिसके वजह से वो स्टॉक को सेलेक्ट कर पाते हैं। और मैं हमेशा इसीलिए अपने सारे वीडियोस पे आपको यही कहता हूँ कि बिजनेस मॉडल को अपने दिमाग में रखिए, अपने नज़र पे रखिए, तभी स्टॉक को सेलेक्ट कर पाएंगे, न्यूज़ के रिगार्डिंग हो चाहे कोई भी चीज़ हो। तो देखिए, सबसे पहला स्टेटमेंट जो आया है वो स्टेटमेंट है three lakh crore collateral free automatic loans for MSME. आपको कोलेटरल के बारे में पता है, मैं आपको एमएसएमई बताता हूँ, शायद ये भी पता होगा, micro small and medium enterprises, इसके डेवलपमेंट के लिए ही ये तीन लाख करोड़ दी गई है और इसके कोलेटरल फ्री की गई है। और साथ ही देखिए यहाँ पे तीस हज़ार crore liquidity facility for N B F C and H B F C and mutual funds. तो ये सारी चीज़ें, ये दो न्यूज काफ़ी प्रभाव करेगा। तो चलिए दोनों स्टॉक को एक एक करके देखते हैं। देखिए, पहला स्टॉक है Bandhan bank limited. Bandhan bank limited में ऐसे तो 500 का TARGET है, बट कल कुछ TARGET रिवाइव किए गए हैं जो कि शॉर्ट टर्म के लिए बताया गया है। लगभग साढ़े तीन सौ का TARGET दिया जा रहा। स्टॉक काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है, इसमें कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं होगी। देखिए, मोतीलाल ओसवाल ने यहाँ पे साढ़े तीन सौ का TARGET दिया है। जियोजीत बीएनपी यहाँ पे इन्होंने सात अप्रैल को ये TARGET दिया था 209 का, लेकिन अभी रिसेंटली जो TARGET निकल के आया वो साढ़े तीन सौ का निकल के आया है, जो कि मोतीलाल ओसवाल ब्रोकरिंग फर्म ने इसे TARGET दिया है। और ये TARGET 12 तारीख को ही दिया गया था, लेकिन अभी जो 13 तारीख को अनाउंसमेंट आई है इसमें मैंने इस स्टॉक को अपनी तरफ से सिलेक्ट कर लिया, क्योंकि आप देखिएगा बंधन बैंक क्या करती है, focused on servicing unbanked and underbanked population of India. It offers world class banking solution and the financial services in the form of asset and liquid product services. It offers regular banking services. Uh, उसके बाद है micro maintenance and MSME. देख लीजिए आप यहाँ पे इस वर्ड का मेंशन और फाइनेंस मिनिस्टर को वहाँ पे इस वर्ड का मेंशन, मतलब micro small and medium enterprises को ये लोन देती है और ये सबसे ज़्यादा लोन बांटने वाली छोटी कंपनियों को ये बंधन बैंक है। तो बंधन बैंक को नज़र पे रखिए, स्टॉक बहुत ज़बरदस्त है, स्टॉक काफ़ी नीचे के वैल्यू पे मिल रहा है। इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए भी ग्रैब कर सकते हैं, स्टॉक की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। ठीक है, तो स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए भी आप देख लीजिए यहाँ पे फंडामेंटल्स, डेट टू इक्विटी देखिए, प्रमोटर्स की होल्डिंग देखिए, return on capital employed, return on equity यहाँ पे भी बेहतरीन नज़र आ रही है क्योंकि स्टॉक में भारी गिरावट हुई है। इसके बाद भी आप देखिए स्टॉक 600 साढ़े छः सौ तक गया हुआ था, अभी साढ़े तीन सौ का TRGET निकल के आ रहा है। ये स्टॉक काफ़ी तेज़ हो जाएगा आज से, कल भी अट्ठारह रुपये ऊपर था। तो बंधन बैंक पे ज़रूर नज़र बना के रखिए, ठीक है। बंधन बैंक बहुत अच्छा बैंक है। देखिए gross NPA not net NPA दोनों ही कम है और इस न्यूज़ के बाद ये स्टॉक आज बहुत ज़्यादा तेज़ नज़र आएगा आपको। पोजीशन बनाने का मौका मिले, साढ़े तीन सौ के TRGET दिए गए हैं। मैं TRGET की बात नहीं कर रहा हूँ, इस स्टॉक पे बना जा सकता है। जैसा कि मैंने न्यूज़ के रिगार्डिंग इस स्टॉक को आ, इसके साथ रिलेट किया क्योंकि एमएसएमई को लोन देता है और इस सेक्टर पे बूस्ट आने वाला है। आ, इस फाइनेंस जो फाइनेंस मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया। चलिए देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक को। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है H D F C bank का, sorry H D F C A M C का, H D F C asset management company का। इसमें भी बड़े टारगेट्स हैं। देखिए 2500 का मार्केट प्राइस चल रहा, 3000 के आसपास में यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने बाइंग करवाई है। यहाँ पे देखिए ग्यारह तारीख को जो आया है, यहाँ पे देखिए निर्मल बैंक्स बैंक इंस्टीट्यूशनल्स की तरफ से यहाँ पे TRGET जो नज़र आ रहे हैं वो छब्बीस सौ रुपये का दिया जा रहा है, छब्बीस सौ रुपये का। और अगर हम लोग बात करेंगे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने इस पे तो बहुत बड़ी टारगेट्स दी दी है, दे दी है, थ्री थाउजेंड का टारगेट्स इन्होंने दे दिया है। साथ ही आगे अगर हम लोग देखेंगे तो 10 तारीख को भी इसमें एक आ, आ, अपडेट आई थी जो इस स्टॉक को तीस तीन हज़ार तक का TRGET दिया जा रहा। तो इस स्टॉक को इस स्टॉक को हर गिरावट में बाइंग की जा सकती है। एचडीएफसी का ब्रांड पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा की मार्केट कैप, साथ ही डेट फ्री कंपनी और जिस सेगमेंट पे काम करती है इसमें इनको लॉस की कोई चांसेस नहीं है। एसेट को मैनेजमेंट करती है A U M, asset under management, ठीक है। तो ये कंपनी अच्छा खासा ग्रो कर रही है और करेगी। देखिए मैंने सोचा आपको सभी चीज़ें दिखा दूं। पचास हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है और ये देखिए दोनों पैरामीटर्स सेल्स देखिए, डिविडेंड यील्ड बहुत थोड़ा सा कम है बट डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर्स की अस्सी परसेंट की हिस्सेदारी। और साथ ही मैं इसका चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा कि क्यों इस स्टॉक को बाई करना चाहिए। जब से स्टॉक लिस्ट हुआ है उसके बाद ये रुका ही नहीं है, साढ़े तीन हज़ार तक गया था और मार्केट के क्रैश की वजह से स्टॉक भी नीचे आया। अभी ये स्टॉक सिर्फ एक ही साल हुआ इसकी लिस्टिंग की, एक साल भी कंप्लीट, एक साल कंप्लीट हो चुका है, एक साल कुछ महीने। और ये स्टॉक लगभग डबल चला गया था अपने लिस्टिंग प्राइस है अट्ठारह सौ से छत्तीस सौ, मतलब कुछ ही महीने में इन्होंने एक साल के अंदर में इन्होंने डबल की रिटर्न दी है, सॉरी एक सौ परसेंट की रिटर्न दी है। इस स्टॉक को एकदम ग्रैब कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस स्टॉक पर लॉन्ग टर्म के लिए। तो दोनों ही स्टॉक काफ़ी तेज़ हो सकता है। मैंने कुछ दिन पहले, दो दिन पहले दो स्टॉक आपको बताए थे, आईसीआईसीआई बैंक और शायद एक स्टॉक था इसके भी रिगार्डिंग। तो आज कल देखिए आईसीआईसीआई बैंक ने काफ़ी ज़बरदस्त उछाल दिखाया है। 420 का TARGET था, अभी रिवाइव करके 455 का। तो आईसीआईसीआई बैंक को भी आप देख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे नए अपडेट के साथ। वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके घर जाइए।